जमूरों की पन्हागा बने पाकिस्तान का नाम दुनिया के उन देसों में सामिल हो गया है जिनकी टूरिश डेस्टिनेशन बिलकुल भी जाने लायाक नहीं है इंटरनेशनल एस और एस कंपनी द्वारा जारी की गई एक रिपोर्ट के नुसार सुरक्सा, मेडिकल, स्वच्ता, रोड सेप्टी के मावले में पाकिस्तान सबसे बेकार टूरिस्ट डेस्टिनेशन है इस रिपोर्ट के आने के बाद पाकिस्तान के टूरिस्ट और धोग के बाजे बजना लगबग तै है पाकिस्तान का टूरिष्ट दोग इस वक्त वैसे भी पानी पी-पी कर सांसेल ले रहा है वहां के हालतों को देखते हुए विदेशी प्रियटकों में पाकिस्तान भर्मन के परती 82 फिजदिक कमी आई है पाकिस्तान के सबसे बड़े सैर कराची में गंदगी के लगे अंबार अभी तक साप नहीं किये जा सके है तूरिष डेस्टिनेशन पर जारी रिपोर्ट में पाकिस्तान को दुनिया के तेरा खतरनाक देशों में सामिल किया गया है इस सूची में अफ्रिका के पांच, मद्दा एसिया के पांच, पूर्वी एसिया के दो और यूरोप का एक देश सामिल है सूची में सबसे उपर माली का नाम है चोकाने वाली बात यह है कि सूची में इसराइल 12 नंबर पर है जबकि पाकिस्तान उससे एक पायदान नीचे है खास बात यह है कि पाकिस्तान खतरनाक टूरिश डेस्टिनेशन की देशों की किसी सूची में पहली बार सामिल नहीं हुआ है वरस 2016 में रिचेश.com ने सूची जारी की थी उसमें भी पाकिस्तान को खतरनाक टूरिश डेस्टिनेशन बताया था इसी वर्स वी रिस्क मेपल क्राप्ट एजेंसी ने अपरादिक सूच कांक आधार पर खतरनाक देशों की सूची जारी की थी जिसमें पाकिस्तान को भी सामिल किया गया था दरसल इस सूची को जिसाधार पर बना गया है उसमें आतकवाद के लावा वहाँ पर होते अपराद और कानून व्यवस्था को ध्यार में रखा गया है पाकिस्तान में सैलानियों की सुरक्षा को लेकर बहुत कम ववस्था है इसके अलावा स्वाय सेवाई भी या बधाल है इतना ही नहीं पाक सरकार का अपनी जंता पर कोई नियंतरन नहीं है इस सूची के जारी होते ही पाकिस्तान की सरकार के हाथ पाउप फूल गए है पाक के वजीराजम को उम्मीद थी करतारपूर कोरिडोर के खुलने से उनके यहां प्रियतन उद्धोग को गती मिलेगी मगर इस सूची ने उनकी धड़कने बढ़ा दी है ऐसा लगता है पाकिस्तान में जो सैलानी आए हुए है वे भी जल्दी ही रखुच करखो जाएंगे हलकि पाकिस्तान सूची द्वारा जारी कारणों की समिक्सा करने के बजाए उसकी आलोचना करने में जूट गया है